अस्सलाम वालेकुम। और माशाअल्लाह जी, अल्लाह ताला के फ़ज़ल करम से आज हमारे लेक्चर वन का आगाज़ हो गया है URDUIT Academy के ऊपर। तो बिस्मिल्लाह करते हैं। CCTV के मुताल्लिक़ ये पूरी एक सीरीज़ चलेगी और इसके अंदर मैंने काफ़ी टॉपिक्स जो है ना बड़े तरतीब से रखे हैं। इंशाअल्लाह मेरी बिल्कुल कोशिश होगी कि जो है ना जो एक ऐसा बंदा जिसको CCTV के बारे में बिल्कुल नहीं पता, तो इन दी एंड जब वो इस सीरीज़ के बाद जब वो एनालाइज़ करेगा ना, तो मेरी कोशिश यही है कि वो बिल्कुल ही फील्ड के हवाले से तैयार हो जाए, लाइक उसको प्रैक्टिकल हैंड्स ऑन भी आना चाहिए। लिहाजा मैं आपको यहाँ तक इसी लेक्चर में मैं यहाँ तक आपको बताऊँगा कि आपने इंस्टॉलेशन कैसे करना होता है वायरलेस कैमरे के या अदर दूसरे कैमराज जो होते हैं, डी वी आर्स के ऊपर कैसे काम होता है, एन वी आर्स के ऊपर कैसे काम होता है। तो यहीं से इंशाल्लाह ऐसा डिज़ाइन किया हुआ है कोर्स के आप लोगों को ये तमाम चीज़ें पता चल जाएंगी कि एन वी आर्स के अंदर क्या ऑप्शन होते हैं, कैमराज कैसे सेटअप करते हैं। ठीक है जी, बस आपने जिस तरीके से मैं लेके चल रहा हूँ ना, आपने उसी तरीके से ही चलना है। ठीक है जी, सबसे पहले हम लोग जी CCTV से पहले हम लोग को ये पता होना चाहिए कि टेलीविज़न क्या होता है। टेलीविज़न क्या होता है? टेलीविज़न बेसिकली दो जो है ना कम्बिनेशन है दो वर्ड्स का। एक कहलाता है जी टेली, एक कहलाता है जी विजन। टेली कहते हैं दूर को और विजन कहते हैं देखने को। लिहाजा कोई एक ऐसी डिवाइस जो आपकी दूर की चीज़ को दिखाने की काबिलियत रखे, उसको हम टेलीविज़न कहते हैं। जैसे मिसाल के तौर पर मैं आपको टेलीफोन की मिसाल देता हूँ। दो ऐसे दूर के बंदे जो आपस में एक दूसरे की वॉइस सुनने की सुन सकें, उसको हम टेलीफोन कहते हैं। ठीक है, इसी तरीके से अगर आप कोई ऐसी कम्युनिकेशन डिवाइसेस के ऊपर काम कर रहे हैं जो डिस्टेंट हों, ठीक है, उनकी उस डिस्टेंस को वो कम करें, लाइक वो टेलीकम्युनिकेशन कहलाती है आपकी। ठीक है जी, तो इसी तरीके से टेलीस्कोप भी होता है, आप इससे आपको पता है कि आप इसे जूम करके चीज़ें देख रहे होते हैं। ठीक है जी, तो टेलीविज़न समझ में आ गया। दूर की जो वीडियो सिग्नल्स हैं उसको वो कैच करके आपको जो है ना दिखा रही होती है, इसको हम कहते हैं टेलीविज़न। ठीक है जी, तो टेलीविज़न समझ में आ गया। इसकी दो टाइप्स होती हैं जी, एक कहलाती है जी ओपन सर्किट, एक कहलाती है जी क्लोज सर्किट। ओपन सर्किट क्या होता है? ओपन सर्किट सबसे पहले तो मैं बता दूं, ये जो ओपन सर्किट होती है ना, इस आ, ये ओपन सर्किट यहाँ पे आपने ब्रॉडकास्ट के ब्रॉडकास्ट का कॉन्सेप्ट दे रही है। लाइक आपका जो जैसे टेलीविज़न जो आपका टीवी स्टेशन होता है वो क्या कर रहा होता है, वो इस सिग्नल को ब्रॉडकास्ट करता है, उसकी कोई स्पेसिफिक लिमिटेशंस नहीं होती, वो सिंपल ब्रॉडकास्ट करता है। यहाँ से क्या करते हैं हम लोग के जो है, हम लोग एरियल लगा लेते हैं या हम लोग एंटीना लगाते हैं या कोई भी रिसीविंग इक्विपमेंट लगाते हैं और हम उस ओपन सिग्नल को कैच करके हम लोग वीडियो वीडियो देख रहे होते हैं, लाइक ठीक है ना जी, टीवी के ऊपर। तो वीडियो सिग्नल की ट्रांसमिशन हो, ब्रॉडकास्ट हो, कोई रिस्ट्रिक्शन ना हो, उसको हम कहते हैं ओपन सर्किट। ठीक है, आप इसकी मिसाल ऐसे भी समझ सकते हैं, अगर आपने जैसे कोई नया नया अगर आपने वायरलेस कनेक्शन का वायरलेस कनेक्शन लगाया अपने घर पे और आपने उसके ऊपर कोई यूज़र नेम पासवर्ड नहीं दिया तो क्या होगा, ओपनली हर कोई यूज़ कर रहा होगा, जिसको भी उसकी आपकी एस एस I D मिलेगी वो फ़ौरन ही यूज़ करना शुरू कर देगा। सेम इस तरीके से ओपन सर्किट भी यही है कि टीवी स्टेशन ने क्या काम किया, ब्रॉडकास्ट कर दिया, ब्रॉडकास्ट जिस जिसने कैच करना है जी कैच कर ले, जिस जिसने नहीं करना जी ना करे, कोई मसला ही कोई नहीं है, ठीक है जी। क्लोज सर्किट, क्लोज सर्किट क्या होता है, CCTV, close circuit television को हम लोग CCTV कहते हैं जी। CCTV क्या होता है, इसके अंदर एक क्लोज सर्किटरी काम कर रही होती है, वो क्लोज सर्किटरी क्या करती है, वो स्पेसिफिक सेट ऑफ यूज़र्स को वीडियो दिखा रही होती है। इन दोनों के दरमियान सबसे बड़ा डिफरेंस भी यही है कि ओपन सर्किटरी, जो ओपन सर्किट टेलीविज़न है ना, जिसको हम सिंपल स्टैंडर्ड आप टेलीविज़न कह रहे होते हैं, वो आपकी इंटरटेनमेंट पर्पज़ के लिए यूज़ होती है, जबकि क्लोज सर्किट टेलीविज़न आपकी सर्वेलेंस सिस्टम के लिए यानी आपकी monitoring के लिए यूज़ होती है, सिक्योरिटी पर्पज़ के लिए यूज़ होता है, ठीक है जी। तो ये ओपनली ट्रांसमिट नहीं करता आपकी पब्लिक के लिए क्लोज सर्किट, ठीक है जी। अच्छा, इसके साथ साथ इसके साथ साथ एक और चीज़ आप ये देख लें कि जो ओपन सर्किट जो होता है ना वो वायर्ड बेस्ड होता है, जबकि क्लोज सर्किट वो वायर्ड बेस्ड भी होता है और वायरलेस भी होता है। कभी आपने ऐसा सुना है कि आपका टीवी जो है ना वो वायरलेस है? नहीं सुना। तो क्लोज सर्किट में ये होता है कि आपने जो कैमरा लगाया है वो वायरलेस भी हो सकता है और वायर्ड बेस्ड भी हो सकता है, ठीक है। उसके अलावा एक और चीज़, जो क्लोज सर्किट जो रेफर कर रही है ना वो स्पेसिफिक सेट ऑफ यूज़र्स को कर रही है। यहाँ पे क्लोज से मुराद क्या है, एक ख़ास बंदे या एक ख़ास लोगों तक ही ये वीडियो जाएगी, ये पूरी दुनिया नहीं देख रही होगी, ठीक है ना, ये आपके कोई पड़ोसी भी नहीं देख रहा होगा आपका, ठीक है। तो इसको हम ये कह सकते हैं कि जो है ना ये हम पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन कर रहे हैं। बिल्कुल पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन जब कभी भी हमने करनी होती है हम क्लोज सर्किट टेलीविजन यूज़ करते हैं, और जब हमने point to multi point communication करनी होती है तो हम ओपन सर्किट यूज़ करते हैं। अब कोई अगर ये कहे कि सर कि मैंने क्लोज सर्किट तीन मॉनिटर पे देख रहा हूँ तो ये तो पॉइंट टू मल्टी पॉइंट हो गई। तो आप अगर एक रीजन देखें, अगर आपने लाइक एक ही घर के अंदर तीन कंप्यूटर्स में देख रहे हैं तो फिर भी ये इन द सेंस आप ये समझ लें स्पॉट के हिसाब से पॉइंट टू पॉइंट ही कम्युनिकेशन हो रही है। लाइक अगर टीवी स्टेशन से एक चीज़ निकल रही है तो फिर वो गुलशन में भी जा रही है, वो जो है ना केमाड़ी में भी जा रही है, वो जो है ना गुलिस्तान जौहर में भी जा रही है, तो फिर ये क्या है भला, ये पॉइंट टू मल्टी पॉइंट है, तीन डिफरेंट लोकेशंस में जा रही है, ठीक है। तो इसी तरीके से पॉइंट टू मल्टी पॉइंट का भी कॉन्सेप्ट आपने पॉइंट टू पॉइंट कॉन्सेप्ट यहीं पे लेना है कि अगर आपका CCTV एक घर में लगा हुआ है तो उसी घर में आप दस कंप्यूटर पे लगा लें, बीस कंप्यूटर पे लगा लें, मगर ज्योग्राफिकली देखा जाए तो फिर वो एक ही जा रही है, पॉइंट टू पॉइंट कम्युनिकेशन कर रही है, ठीक है जी। अच्छा, आगे हम ये भी देखेंगे कि हम रिमोटली एक्सेस करा लेते हैं, कोई बंदा दुबई से बैठा हुआ तो वो भी चेक कर रहा होता है, मगर वो हम खुद उस सर्किटरी को एक्सटेंड करते हैं, उस क्लोज सर्किटरी को एक्सटेंड करते हैं, वो काम वही कर रहा होता है। उसका बेसिक फंक्शन यही होता है कि क्लोज सर्किटरी होती है जी, कैमरे ने कैप्चर किया, उसने अपने डीवीआर को भेज दिया, मतलब अपने रिकॉर्डर को भेजा, रिकॉर्डर ने क्या काम किया, मॉनिटर पर डिस्प्ले करा दिया, सिंपल। अब आप आगे फर्दर नेटवर्किंग के थ्रू वो कर रहे हैं, वो एक अलग चीज़ है, ठीक है जी। उसके कॉन्सेप्ट में अभी नहीं जाना है, वो बात का टॉपिक है, उसको भी हम डिटेल डिस्कस करेंगे, ठीक है।
अच्छा, ये तो हो गई जी एक ले मैन की डेफिनेशन के क्लोज सर्किटरी क्या होता है, ये जी स्पेसिफिक सेट ऑफ यूज़र्स को दिखा रहा होता है। अच्छा जी, उसके अलावा क्या होता है, ये वायर्ड भी होता है, वायरलेस भी होता है, ठीक है जी। ये डेडिकेटेड, डेडिकेटेड सर्किटरी होती है। अगर मैं इसकी डेफिनेशन के पास जाऊँ तो फिर मैं ये कह सकता हूँ कि जो है ना इसकी इंस्टॉलेशन ऐसी होती है कि इसके अंदर जो कंपोनेंट्स होते हैं ना, इस सर्किटरी के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं ना वो आपस में डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं, तभी वो एक ऐसा सर्किट बना रहे होते हैं जिसको हर कोई बंदा नहीं देख सकता, समझ गए। तो ह-, इसके अंदर सर्किटरी, इस सर्किटरी के अंदर जितने भी कंपोनेंट्स होते हैं ना वो डायरेक्टली आपस में कनेक्टेड होते हैं, ठीक है, आपस में कनेक्टेड होते हैं तभी वो एक क्लोज नेटवर्क बना रहे होते हैं, एक क्लोज सर्किट बना रहे होते हैं, ठीक है जी। यही वजह है कि अगर आपने किसी घर में CCTV लगाया तो वो उसी घर का ही बंदा देखेगा, वो कोई बाहर का पड़ोसी भी नहीं देख सकता, तो दुनिया तो छोड़ ही दें, ठीक है जी। तो उसके अलावा आप इन शॉर्ट और मज़ीद डेप्थ में जाना चाह रहे हैं तो फिर ये देख लेंगे क्लोज सर्किट हम एक ऐसे सर्किट को कहते हैं जिसके अंदर कैमरा, मॉनिटर और रिकॉर्डर इन तीनों के दरमियान वीडियो घूम रही होती है और इन्हीं तीनों के दरमियान ही सर्किटरी चल रही होती है, ठीक है। कैमरे ने बेचारे ने भेज दिया रिकॉर्डर को, रिकॉर्डर ने फिर मॉनिटर पे डिस्प्ले करा दिया, और बस यही कि जितने जितने कैमराज हैं वो सब के सब रिकॉर्डर को भेजेंगे, रिकॉर्डर क्या करेगा, मॉनिटर को दिखाएगा, ठीक है जी। इसके अलावा और कोई तीसरी सर्किटरी नहीं होती, इसीलिए हम इसको कहते हैं क्लोज सर्किटरी, ठीक है ना। अच्छा, किसके ज़रिए दिखा रहे होंगे, एक केबल के ज़रिए दिखा रहे होंगे या वायरलेसली दिखा रहे होंगे, ठीक है जी। ये जो इन तीनों के दरमियान की मैंने बात की ना, इसलिए मैंने इसको कहा, ये देखें जी क्लोज्ड एक नेटवर्क बन रहा है ना, ठीक है जी। तो ये चीज़ समझ में आ गई। अच्छा जी, अब हम लोग एक, अब मैं आपको एक चीज़ बताता हूँ। ये क्वेश्चन आ गया जी, what information we want from our system. तो देखें जी, टेक्नोलॉजीज़ आ गई, इसके बावजूद कि टेक्नोलॉजीज़ आई, डिज़ाइनिंग हुई, इम्प्लीमेंटेशन हो गई CCTV की, मगर आज भी कुछ ऐसे नंबर ऑफ़ इश्यूज़ हैं जिनको हमें डायरेक्ट, जिनको हमें हर कंडीशन के ऊपर एड्रेस करना पड़ता है, ठीक है। उनमें से सबसे पहली जो चीज़ है ना वो ये है कि आखिर आप अपने सिस्टम से क्या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं। That is the first reason कि इतनी टेक्नोलॉजीज आ गई, डिज़ाइनिंग हो गई, इंप्लीमेंटेशन हो गई, मगर उसके बावजूद भी कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो हमें आज भी हर कंडीशन के अंदर जो है ना एड्रेस करनी पड़ती हैं CCTV के हवाले से। तो उनमें से पहली चीज़ ये है कि आखिर आप अपने, आखिर आप क्या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं अपने सिस्टम से, तो आपके पास उसके कुछ पॉसिबल आंसर्स आएंगे। वो पॉसिबल आंसर्स क्या हैं, यही आपका पर्पस भी है CCTV का। अगर आप किसी लेमैन से पूछते हैं ना कि जी आपका पर्पस क्या है CCTV का, तो वो कहता है जी मुझे सिक्योरिटी चाहिए। तो ये तो लेमैन का हो गया, मगर एक एज अ टेक्निकल एक इंजीनियर का आंसर क्या होना चाहिए जी, वो पांच पॉसिबल आंसर्स हैं जी, monitoring, controlling, detection, observation और आइडेंटिफिकेशन। monitoring क्या होती है, तो आपका जो आंसर होगा ना, मतलब आप समझ गए होंगे कि जो है ना कि जो आप अपने सिस्टम से क्या इन्फॉर्मेशन चाहते हैं, तो CCTV लगाने का मकसद ये पांच है, monitoring, controlling, detection, observation, identification, ठीक है जी। अब देखते हैं ये पांच हैं क्या चीज़। monitoring क्या होती है, लाइक क्लास का बच्चा है, उसको मैंने बना दिया कि जहाँ मॉनिटर है, वो मॉनिटर कर रहा है, पूरी क्लास को देख रहा है, ये monitoring हो गई। लाइक अगर आपके सामने कोई वीडियो चल रही है और छः CCTV कैमरा लगे हुए हैं, एक मॉनिटर के अंदर छः CCTV कैमरा आ रहे हैं और आप उन छः के छः को देख रहे हैं, या monitoring कर रहे हैं, ठीक है। controlling क्या है, controlling कर रहे हैं किसके थ्रू कर रहे हैं। अगर आपने एक एक वीडियो को या एक कैमरे के अंदर जाके देखना है कि क्या हो रहा है, तो फिर आपने एक सिलेक्शन कर ली। आपके पास कोई ऐसी डिवाइस है जिसके थ्रू आप उन छः के छः कैमरास को कंट्रोल कर रहे हैं, तो controlling इक्विपमेंट्स या controlling डिवाइसेस जो है ना वो आपकी controlling कहलाती है कि किसके थ्रू आप कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है जी। detection, observation और आइडेंटिफिकेशन। अब detection क्या होता है, देखें जी, मिसाल के तौर पे मेरे पास एक मैदान है, ठीक है, मैंने कहा जी इसको आपने मॉनिटर करना है, आपने उधर CCTV कैमरास लगा दिए और आपने controlling डिवाइसेस रख ली, आपको ये पता है कि जी मैं मॉनिटर कर रहा हूँ इस पूरे मैदान को, ठीक है, मैं इसके ऊपर नज़र रखा हुआ हूँ, that is called monitoring. मैं इसको कंट्रोल कर सकता हूँ, किसके ज़रिए कर सकता हूँ, इन डिवाइसेस के ज़रिए कर सकता हूँ, that is called controlling. Detection क्या होती है, आपको ये पता चलता है शाम में कि यार इस पूरे ग्राउंड में ना ये कोना है ना, ये जो एक्सट्रीम राइट है, इधर कुछ हुआ है, आज कुछ हुआ है। अच्छा जी, क्या हुआ है? ये जो कुछ होने का नाम है ना, आपको पूरे एरिया को छोड़ के आपको एक स्पेसिफिक एरिया में कुछ शक सा हुआ कि यार इस एरिया, इस पर्टिकुलर एरिया में कुछ हुआ है, that is called detection. क्या अगर आपको ये पता चल जाए अपनी क्लास के अंदर कि तीस बच्चे हैं, मगर आपको ये चीज़ पता चल जाए कि किसने चीटिंग की है, किसने की है ये तो छोड़ दें, मगर किस हिस्से में चीटिंग हो रही है ये चीज़ पता चल जाए, that is called detection. Observation क्या होती है जी, आपको ये चीज़ पता चल गया कि किस हिस्से में हो रही है, अब आपने उसके सबूत इकट्ठे करने शुरू कर दिए, आपने ऑब्जर्व करना शुरू कर दिया, क्लोज लुक लेना शुरू कर दिया कि यार ये हो क्या रहा है आखिर, ठीक है ना। अक्सर आपने देखा होगा जब आप पहली दफ़ा कुछ सरगोशी करते हैं ना इम्तिहान के अंदर, तो फिर आपने देखा होगा टीचर आपको सिर्फ हल्का सा देखता है, वो ऑब्जर्व कर रहा होता है क्या आया जो मैंने नज़र मारी है वो सही भी है कि नहीं, तो वो पहले डिटेक्ट करता है आपको, इतने सारे बच्चों में डिटेक्ट कर लेता है, हाँ मेरे ख्याल है यहीं से शोर की आवाज़ आई है तो फिर यहीं होगा, ठीक है। फिर वो क्या करता है, observation, आपके चेहरे को देख रहा होता है, आपके ऊपर आपके एटीट्यूड को देखना शुरू कर देता है, तो फिर वो क्या करता है, वो ऑब्जर्व करना शुरू कर देता है। जब उसको इस बात की यकीन हो जाता है कि कौन इंडल्ज है इस चीटिंग के अंदर, that is called identification. उसने आइडेंटिफाई कर लिया, हाँ जी आप ही हैं, something is happening is called detection, सही है ना। एविडेंसेस आपने इकट्ठे करने शुरू कर दिए और टेकिंग अ क्लोज लुक, उसको observation कहते हैं। और who indulge in these activities, और कौन उसके अं-, कौन उस एक्टिविटी के अंदर मुलव्विस था, that is called identification, ठीक है जी। तो जब कभी भी आपसे कोई भी ये चीज़ पूछे कि पर्पस क्या है CCTV का, तो आपने बताना है उसे monitoring है, controlling है, detection है, observation है, आइडेंटिफिकेशन है, ठीक है जी। एक छोटा सा ओवरव्यू मैं दोबारा दे देता हूँ आपको कि CCTV वो टेलीविज़न क्या होता है। मैंने आपको बताया टेलीविज़न, टेली और विजन दो वर्ड्स का कॉम्बिनेशन है। टेली दूर को कहते हैं, विजन देखने को कहते हैं। कभी भी आप अगर कोई भी दूर की चीज़ को देख देख सकें उसको हम टेलीविज़न कहते हैं। और फिर एक ओपन सर्किट होता है, क्लोज सर्किट होता है। ओपन सर्किट हम ब्रॉडकास्ट को कहते हैं। लाइक अगर आपको जैसे टीवी स्टेशन है वो क्या करता है, ब्रॉडकास्ट करता है। आपके जो एफएम है वो क्या कर रहा है, वो भी ब्रॉडकास्ट कर रहा है, तो वो भी हो गया। मगर हम यहाँ पे वीडियो के हवाले से कर रहे हैं जिसकी आप वीडियो भी सुन सकें, तो इसलिए हम लोग ने ओपन सर्किट टेलीविजन का कह दिया, ठीक है जी। एक क्लोज सर्किट टेलीविजन भी होता है। क्लोज सर्किट में क्या होता है, डेडिकेटेड सर्किटरी लगी हुई होती है उसके अंदर के इस सर्किट के अंदर तमाम कंपोनेंट्स आपस में क्लोजली कनेक्टेड होते हैं, एक दूसरे के साथ कनेक्टेड होते हैं, तभी ये जो है ना एक ख़ास पाथ को फॉलो करते हैं, ये ओपनली नहीं होते, पब्लिकली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते, ठीक है जी। स्पेसिफिक सेट ऑफ यूज़र्स के पास ये वीडियो टर्मिनेट हो रही होती है, ठीक है। अगर किसी ने अपने घर में कैमरा लगाया तो सिर्फ उसी को पता चल सकता है कि उसके घर के अंदर क्या-क्या चीज़ें हो रही हैं, क्या-क्या एक्टिविटीज़ हो रही हैं, वो पड़ोसी नहीं देख सकता आके इसी तरीके से, ठीक है जी। तो ये चीज़ समझ में आ गई। फिर इन्फॉर्मेशन मैंने बता दिया कि आखिर वो क्या चीज़ें हैं जिसको मद्देनज़र रखते हुए आपने जो है ना CCTV को लगाया जाता है, ठीक है जी। अब, अब हम बात करते हैं जी, आखिर देखें जी, जब आप ये आंसर देते हैं ना जी मुझे इस तरह के कि monitoring चाहिए, controlling होनी चाहिए, आइडेंटिफिकेशन और ये detection, रिकग्निशन वगैरह होनी चाहिए। अच्छा, ये जो मैंने सीक्वेंस बताई है इसको आपने इसी तरह से रखना है, आगे क्यों रखना है वो भी मैं बताऊंगा। सबसे पहले आप मॉनिटर ही करते हैं, फिर आप controlling में आते हैं, फिर आप उसके बाद रिकग्नाइज कर सॉरी डिटेक्ट करते हैं, फिर ऑब्जर्व ऑब्जर्व करते हैं और फिर जो है ना रिकग्नाइज करके आप आइडेंटिफाई कर लेते हैं, ठीक है जी। तो जी जी समझ में आ गई। अब वो आखिर ये जो आपका आंसर जब आप देते हैं ना, ये जो फाइव फैक्टर्स जो मैंने बताए हैं आपके, तो फिर इसके ऊपर ना आपका टाइप ऑफ इक्विपमेंट जो है ना वो इफ़ेक्ट करता है। लाइक अगर किसी ने ये कहा कि नहीं भाई मुझे सिर्फ ऑडिट के लिए चाहिए, आप CCTV लगा दो ताकि बस मैं एक फॉर्मेलिटी उनको दिखा सकूं, तो आप ज़ाहिर बात है आप हाई फाई कैमरा नहीं लगा के देंगे उसे, आप हाई फाई सिस्टम नहीं लगा के देंगे उसे। मगर अगर कोई ये कहता है नहीं यार ये मैं सोने का कारोबार कर रहा हूँ तो जी भाई मेरे लिए बहुत ज़रूरी है कि कौन आ रहा है कौन जा रहा है, ये आप उसको हाई फाई सिस्टम लगा के दोगे, आप उसको बड़ा पावरफुल कैमराज लगा के दोगे जो जूम लेंस कर जो अच्छे तरीके से आइडेंटिफाई कर सके, कलर कैमराज वगैरह लगा के दोगे, ठीक है जी। तो ये आंसर ही आपका इफेक्ट कर रहा होता है आपके टाइप ऑफ इक्विपमेंट में। अब देखें जी, बहुत सारे शुरू में ऐसे फैक्टर्स थे, इंसान कंफ्यूज हो गया कि भाई कितने सारे फैक्टर्स मैं देखूं कि डिज़ाइनिंग करनी हो और मुझे बजटिंग करनी हो। जब मुझे डिज़ाइनिंग और बजटिंग करनी हो तो फिर मैं किन किन फैक्टर्स को अपनी नज़र में लेकर आऊँ, तो बहुत सारे फैक्टर्स आ गए। तो कम्यूटेटिवली मतलब आप ये समझ लें कि आप ये समझ लें कि जो है ना उन सारों का मजमुआ हमने निकाला कि यार कौन से ऐसे फैक्टर्स निकाले जाएं जिसके अंदर ऑलमोस्ट 99% सारी बातें कवर हो रही हों। तो जी फैक्टर्स कुछ इस तरह से डिज़ाइन किए गए, उसके पांच फैक्टर्स निकाले गए। पहला क्या है जी, इमेज क्वालिटी। पहला आ गया जी इमेज क्वालिटी कि इमेज क्वालिटी आप क्या हासिल करना चाहते हैं, रिक्वायर्ड इमेज क्वालिटी। आप आखिर इमेज क्वालिटी कैसी चाहते हैं, बहुत अच्छी चाहते हैं, सही चाहते हैं, नॉर्मल चाहते हैं या बिल्कुल एम ही चाहते हैं, ठीक है जी। इमेज क्वालिटी पहला फैक्टर हो गया। दूसरी क्या होगी, फील्ड ऑफ इंटरेस्ट का आपका साइज़ क्या होना चाहिए। अब फील्ड ऑफ इंटरेस्ट क्या होता है, लाइक अगर मैंने देखा कि एक पार्किंग एक पार्किंग लॉट है, उसके अंदर बहुत सारी गाड़ियाँ खड़ी हुई हैं, मगर मैंने कहा कि जो है ना मेरे सिर्फ ये दो गाड़ियों को जूम करना है, क्यों, क्योंकि ये कि मेरी है और एक मेरे दोस्त की है, तो फिर ये क्या हो गया, ये मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट हो गया। पूरे एरिया को छोड़ के जो मैंने जिस पर्टिकुलर एरिया की बात की वो मेरा फील्ड ऑफ इंटरेस्ट हो गया, ठीक है। उसका मुझे साइज़ क्या रखना है, ठीक है।
तो उसका साइज़ क्या होना है। तीसरी चीज़ हो गई जी लाइटनिंग कंडीशंस। लाइटनिंग कंडीशंस में क्या होता है, देखिए जी सबसे पहली बात, जिस तरीके से आपकी आंख के अंधेरे में देख सकती है नहीं देख सकती, इसी तरीके से कैमरा भी अंधेरे में नहीं देख सकता। उसको लाइट चाहिए है, लाइट होगी तो ही देखेगा, वरना अदरवाइज नहीं देख सकता वो, ठीक है। तो लाइटनिंग कंडीशन आपने चेक करनी है, एडिक्वेट लाइटनिंग कंडीशन मौजूद है कि नहीं। अगर नहीं है तो फिर आप बताएंगे कि जिस सप्लीमेंटल लाइट रिक्वायर्ड है उधर, ठीक है। आप किसी जगह जाते हो और आप ये कहते हैं कि जो है ना वहाँ पे लाइट ही नहीं है, तो फिर आप कहेंगे भाई पहले लाइट तो लगाओ फिर मैं कैमरा लगाऊंगा, ठीक है जी। तो लाइटनिंग कंडीशंस भी आपने चेक करनी है, बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर है। चौथी चीज़ होगी जी इन्वायरमेंटल इफेक्ट। एनवायरमेंटल इफेक्ट क्या है, आप जी कैमरा लगाना चाह रहे हैं, अब कैमरे भी दो तरह के होते हैं, वो कौन कौन से होते हैं, एक इंडोर होता है एक आउटडोर होता है। अब देखिए जी इंडोर अगर है तो जी कोई मसला नहीं है, अगर आउटडोर है तो ज़ाहिर बात है उसको मिनिमम वेदर प्रूफ तो होना चाहिए। ये मिनिमम कंडीशन बताइए, आगे मैं ये भी बताऊंगा कि जो है ना इंडोर क्या है आउटडोर क्या है। तो इंडोर एनवायरमेंटल इफेक्ट्स के अंदर आपने कैमरे की टाइप चेक करनी है कि इंडोर है कि आउटडोर है। अगर आउटडोर है तो मिनिमम वेदर प्रूफ तो हो, क्यों? क्योंकि डस्ट हो गया, storm, sand, dust, snow, rain, ये सारी चीज़ें इफेक्ट करती हैं, तो इन सब चीज़ों से बचना उसके लिए लाजमी है। पांचवी चीज़ हो गई जी पावर सोर्स, पावर सोर्स हो गई, ठीक है जी। अब आपको ये पता चले कि जो है ना आपने पूरा कैमरा लगा दिया और आपको ये पता चले जी यहाँ तो पावर है ही नहीं, तो ये तो बड़ी मसले की बात हो जाएगी ना, ठीक है जी। अच्छा, मैं सोच रहा हूँ यहाँ पे मैं आपको जो है ना कुछ केबल से रिलेटेड बता दूँ, चले वो मैं आखिर में ही बताऊँगा आपको, ठीक है। आपको ये चीज़ें समझ में आ गई कि बजटिंग और डिज़ाइनिंग के हिसाब से क्या-क्या चीज़ें चाहिए होती है। पांच फैक्टर्स को हम देखते हैं अगर जब भी हम बजटिंग और डिज़ाइनिंग के हवाले से बात कर रहे होते हैं। एक कहलाता है जी इमेज क्वालिटी, एक कहलाता है जी साइज़ क्या होना चाहिए आपके फील्ड ऑफ इंटरेस्ट का, तो lightning conditions, lightning condition like adequate light मौजूद है कि नहीं, एनवायरमेंटल इफेक्ट इंडोर है आउटडोर है, और पावर सोर्स, पावर सोर्स भी बहुत ज़रूरी है। अब आ जाते हैं जी CCTV कैमरा बेसिक्स के ऊपर बात करते हैं। अच्छा, CCTV कैमरा बेसिक्स के ऊपर जाने से पहले ना मैं आपको एक छोटी सी चीज़ बताना चाहूँगा। तीन तरह के हमारे पास कैमराज होते हैं। अब तीन तरह के हो गए, वैसे तो दो होते थे, एक कलर कैमरा होता था, एक मोनोक्रोम कैमरा होता था, ठीक है। अब आजकल डे नाइट कैमरे भी आ गए हैं, तो बस यही तीन ही तरह की कैमरे, तो इसमें कोई टेंशन की बात नहीं है। दो कैमराज थे, अभी डे नाइट को भूल जाएं, कलर कैमरा। अगर आपको कभी भी better representation of a scene required हो, लाइक अगर आपको हर चीज़ ही विजिबल चाहिए और कलर में चाहिए कि ब्राउन कलर है तो ब्राउन कलर में देखे, वो रेड है तो रेड कलर दिखाए, मतलब पूरी ओरिजिनलिटी दिखाए पिक्चर की, तो फिर आप क्या करते हो, आप कलर कैमरा यूज़ करते हो, ठीक है जी, आप कलर कैमरा यूज़ करते हो। और जब कभी भी आपने रेजोल्यूशन ज़्यादा रखनी हो तो फिर आप मोनोक्रोम कैमरा यूज़ करते हो, या डिटेल ज़्यादा रखनी हो तो फिर आप मोनोक्रोम कैमरा यूज़ करते हो। मोनोक्रोम क्या होता है? मोनो कहते हैं एक को, क्रोम कहते हैं कलर को। तो एक कलर वाला कैमरा, एक कलर वाला कैमरा कौन सा होता है जी? ब्लैक एंड वाइट कैमरा होता है। तो जब कभी भी कोई आपसे कहे ना जी ब्लैक एंड वाइट की बात हो रही है तो वो मोनोक्रोम कहलाता है आपका, ठीक है जी। अब मोनोक्रोम के लिए मैंने ये क्यों कहा कि रेजोल्यूशन ज़्यादा होती है, डिटेल ज़्यादा होती है, क्यों? क्योंकि अगर इन्वायरमेंट के अंदर लाइट्स मौजूद होंगी तो कलर कैमरा देखेगा, अब उसके अंदर लाइट है ही नहीं तो कलर कैमरा देख ही नहीं पाएगा। जबकि मोनोक्रोम कैमरे के लिए, यानी मोनोक्रोम कैमरे के लिए अगर मैं देखूं या ब्लैक एंड वाइट कैमरे की मैं बात करूं तो उसके अंदर क्या है, उसको ना दिन में कलर्स चाहिए ना रात में कलर्स चाहिए, तो वो दोनों टाइम ही देख सकता है, ठीक है। अब कुछ लोग सोच रहे होंगे रात में कैसे देखेगा, तो रात में जी उसके लिए कुछ एलईडीज़ वगैरह आती हैं, वो मैं बताऊंगा, उसके लिए कुछ हम सर्किटरी लगाते हैं, उसके लिए कुछ शशके कराते हैं, ठीक है जी। तो उसमें कोई घबराने की बात नहीं, बस अभी आप ये सोच लें उसको कलर की ज़रूरत ही नहीं है, उसको आइडेंटिफाई थोड़ी करना है कि ब्राउन क्या है, रेड क्या है, येलो क्या है, ब्लू क्या है, ये तो कलर कैमरे को करना है। तो कलर कैमरे के लिए लाइटनिंग कंडीशंस बहुत अच्छी होना ज़रूरी है। और यही चीज़ मैं आपको एक और बात बता दूँ, इन्हीं दोनों के कॉम्बिनेशन से एक और कैमरा निकला जी, वो कहलाता है जी day and night. Day and night camera क्या होता है, अगर आपको दिन के अंदर कलर कैमरे के तौर पे काम कराना हो एक कैमरे को, और रात के अंदर मोनोक्रोम, क्यों? क्योंकि रात में जो है ना कलर नहीं होते तो लिहाजा कलर कैमरा इतना अच्छा नहीं देख पाता, जबकि वो मोनोक्रोम कैमरा बड़ा अच्छा देख रहा होता है। क्यों? क्योंकि उसको मैंने पहले ही बताया कि कलर से उसको कोई कंसर्न होता नहीं है, ठीक है, वो वाइट लाइट के ऊपर काम कर रहा होता है। तो कलर कैमरा तो वो उसको हम कहते हैं day night camera. Day night camera दोनों दुनिया में काम कर रहा होता है, दिन के टाइम वो डे कैम वो कलर कैमरा बन जाता है, रात के टाइम वो मोनोक्रोम बन जाता है, ठीक है जी। अच्छा, मैं एक और एक रूल ऑफ थंब बताऊं मैं आपको, ये बहुत ही अच्छी बात है। इसके अंदर क्या है, अगर हम मोनोक्रोम कैमरे की बात करते हैं और हम डे नाइट कैमरे की बात करते हैं तो कैसे पता लगेगा कि मुझे डे नाइट कैमरा लगाना है या फिर मुझे मोनोक्रोम लगाना है? जिस जगह पे इतने अंधेरे में जिसमें आपका, बल्कि कलर कैमरा भी छोड़े, मैं आपको बताता हूँ, हाँ सही, देखें जी, अगर आपकी आंख जिस आप एक जगह पे गए और आपने ये चीज़ देखी कि यार यहाँ पे लाइट कितनी है, क्या आया आपकी आंख देख सकती है उस अंधेरे में? अगर आपकी आंख देख सकती है तो आप डे नाइट कैमरा लगा देंगे। अगर आपने ये चीज़ महसूस कर लिया कि नहीं जी ये तो घुप अंधेरा है और मैं यहाँ पे नहीं देख सकता, तो आपने क्या करना है, आपने मोनोक्रोम कैमरा लगाना है। ये रूल ऑफ थंब है, या मतलब यही यूं ही देख के सिलेक्शन होती है डे नाइट कैमरे की और नाइट कैमरे की। ये बहुत ही कम लोगों को ये बात पता है और अक्सर लोग यही कहते हैं कि यार डे नाइट कैमरा, वो नाइट डे नाइट कैमरे को भी वो मोनोक्रोम समझते हैं, हालांकि उनमें ज़मीन आसमान का फ़र्क है। ये आप आगे चल के देखेंगे कि कैसे फ़र्क आता है, ठीक है। एक कहलाता है लो लाइट कैमरा, एक कहलाता है नो लाइट कैमरा। तो ये day night camera low light camera होता है और जो आपका मोनोक्रोम होता है ना वो आपका नो लाइट कैमरा होता है, ठीक है।
तो CCTV कैमरा बेसिक्स की मैं बात कर रहा था, तो ये आपको ये चीज़ पता चल गई, कलर कैमरा पता चल गया, मोनोक्रोम कैमरा पता चल गया। मोनोक्रोम को हम ब्लैक एंड वाइट कैमरा क्यों कहते हैं, क्यों मोनो कहते हैं, एक को क्रोम कहते हैं, कलर को तो एक कलर वाला कैमरा आपका ब्लैक एंड वाइट कैमरा कहलाता है, ठीक है जी। तो CCTV कैमरा बेसिक्स की हम बात करते हैं। अब हुआ क्या, इसके साथ भी वही प्रॉब्लम हुई जो बजटिंग और डिज़ाइनिंग के साथ हुई कि हम लोग जब CCTV कैमरा बेसिक्स की बात करेंगे तो फिर हम लोग आखिर किन फैक्टर्स को मद्देनज़र रखेंगे। तो फिर हमें पता ये चला, हम लोगों ने फिर दोबारा एक वर्कआउट करना शुरू किया, मतलब हम लोगों ने नहीं, इंजीनियर्स ने बहुत जो थे यार जिन्होंने कैमरा शैमरा बनाने के लिए बैठे थे, दिमाग जोड़ा उन्होंने, और उन्होंने आखिरकार तीन फैक्टर्स को उन्होंने सोचा कि ये तीन फैक्टर्स ऐसे हैं कि अगर आपने इन तीन फैक्टर्स का ख्याल कर लिया तो फिर आप ये समझ जाएं CCTV कैमरा की बेसिक्स, और आप ये समझ जाएं बल्कि अगर आप कहीं पे जाते हैं और आप ये चीज़ सोचते हैं कि राइट स्पेसिफिकेशन के साथ अगर मैं एक राइट CCTV कैमरे को चूज़ करता हूँ ना, तो ये बहुत ही ज़बरदस्त किस्म की बात है, बहुत ही कॉम्प्लेक्स प्रोसेस है। मैं पहले बता रहा हूँ, मुमकिन नहीं है कि अगर कोई बंदा जाए और वो सही CCTV कैमरा की सिलेक्शन कर ले, उसकी सही स्पेसिफिकेशन के साथ कर ले, तो ये एक आइडियलिज्म है जो कि आप कभी अटेन नहीं कर सकते, कभी अचीव नहीं कर सकते। हाँ, नियर अबाउट आप पहुँच सकते हैं, ठीक है जी। तो बहुत सारे फैक्टर्स थे जिनको हमें खातिर में लाना पड़ता था कि जो है ना ये भी देखो, वो भी देखो, ये भी देखो। तो फिर हुआ क्या कि हम लोग ने सोचा क्यों ना हम तीन मेजर ऐसे फैक्टर्स को देख लें जिसकी में सारी ही चीज़ें ऑलमोस्ट आ जाए, 99.99 हम लोग सही सिलेक्शन कर लें। तो वो तीन चीज़ें क्या थी? पहली चीज़ ये आ गई इमेज सेंसर। इमेज सेंसर क्या है अभी बताता हूँ जी। दूसरी चीज़ आ गई जी लेंस, और तीसरी आ गई जी इमेज प्रोसेसिंग सर्किटरी। अब इमेज सेंसर क्या होता है? ये जो सेंसर होता है ना, ये क्या करता है, आपके ऑप्टिकल सिग्नल को आपके इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है या इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल में कन्वर्ट कर देता है। अब ये ऑप्टिकल सिग्नल क्या होता है, ऑप्टिक्स किसे कहते हैं? हर वो चीज़ जिसके अंदर लाइट आ जाए, that is called the optical signal. Like fibre optic, उसके अंदर लाइट ट्रैवल कर रही होती है, ठीक है जी। इसी तरीके से आपकी आँख का मसला आता है तो आप ऑप्टिक्स के पास जाते हैं। आप ऑप्टिक्स के पास क्यों जाते हैं? क्यों? क्योंकि जो है ना आपके आपको कम नज़र आ रहा होता है, क्योंकि कम ज़्यादा रोशनी के ऊपर आ गई ना, लाइट के ऊपर बात आ गई, ठीक है, आपको कम नज़र आ रहा होता है तो फिर आप चश्मा ले लेते हैं जी, ऑप्टिक्स कहलाता है वो। इसी तरीके से सेंसर क्या करता है, आपका कैमरा जो होता है ना वो लाइट को गैदर कर रहा होता है। जितनी अच्छी लाइट होगी उतना अच्छा इमेज आएगा। आपने कभी देखा होगा, आप जब अक्सर शादियों में या कहीं पे किसी ऐसे इवेंट्स में, या मैं सेरेमनीज कहूँगा, तो जब तस्वीर खींच रहे होते हैं आप कहते हैं यार पीछे लाइट पड़ रही है, तुम्हारा चेहरा इतना साफ नहीं आ रहा, तुम एक काम करो लाइट के सामने आ जाओ। क्यों करते हैं ये? इसी वजह से करते हैं ना, लाइट जितनी ज़्यादा अच्छी होगी उतना ज़्यादा अच्छा इमेज आएगा, ठीक है जी। इमेज सेंसर आपकी समझ में आ गया। इमेज सेंसर क्या कर रहा होता है, वो आपके ऑप्टिकल सिग्नल को इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट करता है। लेंस क्या होता है? लेंस लेंस बेसिकली क्या करता है, सिंपली आपके एनवायरनमेंट से ना गैदर करता है लाइट को, it simply gathers the light.
ठीक है, लाइट बहुत ज़्यादा अच्छी है तो वो क्या करेगा, ज़्यादा लाइट्स को गैदर करके आपके सेंसर के पास भेज देगा, बस ये करेगा। लेंस क्या कर रहा होता है, लेंस सिंपली गैदर करता है आपके एनवायरनमेंट के अंदर से लाइट को। जितनी ज़्यादा अच्छी लाइट होगी उतना ज़्यादा अच्छा इमेज बनेगा सेंसर के ऊपर। ये लेंस ही है जो रिफ्लेक्ट लाइटों को पकड़ के आपके सीन से भेजता है कि भाई जाओ सेंसर के ऊपर अपना इमेज बना लो, ठीक है। लेंस ना हो ना तो सेंसर बेकार है, वो बेचारा कुछ नहीं कर सकता। समझ लें सेंसर बादशाह है ना, तो ये वो हैं उसके जियाले हैं जी, वो जाते हैं और लेकर आते हैं, ठीक है जी। लाइक लाइट को कौन लेकर आता है सेंसर के पास, लेंस लेकर आता है। Image processing circuitry, image processing circuitry क्या करती है, ये आपके सिग्नल को ऑर्गेनाइज करती है, ऑप्टिमाइज कर देती है, एफिशिएंट कर देती है यानी, और फिर ट्रांसमिट कर देती है, ठीक है जी। तो ये चीज़ें समझ में आ गई। चलें जी, आपको एक फार्मूला भी पता चल गया। वो फार्मूला क्या है, एम सी डोरी। चलें शाबाश, मुझे बताएं एम सी डोरी क्या है, अभी आपने पढ़ा है। Monitoring, controlling, detection, observation, recognition, identification, ठीक है जी। तो जिस तरीके से आपने सी सी एन ए के दौरान आपने पढ़ा होगा ना, आ, वो जो all people seems to need data processing, इसी तरीके से ना एक ये भी है एम सी डोरी। अगर आपसे कोई पूछता है कि CCTV लगाने का मकसद क्या है, तो आप उसे ये कह सकते हैं कि एम सी डोरी, एम सी डोरी का मुराद ये है कि monitoring, controlling, detection, observation, recognition, identification. याद रखिएगा detection, रिकग्निशन और आइडेंटिफिकेशन, ये तीन स्पेसिफिक चीज़ें मैं आपको इसलिए बता रहा हूँ। Something is happening is called detection, और फिर उसके बाद उसके बाद exactly what is happening is called recognition, और who indulge in the activity is called identification. कुछ हुआ है detection, क्या हुआ है एग्जैक्टली रिकग्निशन, कौन कौन इन्वॉल्व था उस एक्टिविटी में आइडेंटिफिकेशन। फार्मूला भी जी आपको पता चल गया। तो आज हम लोग यहीं तक ही रखेंगे। लें जी, कैमरा भी आ गया इतना बड़ा सा। ये जो देख रहे हैं ना, ये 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 चीज़, ये चीज़ आपकी लेंस है, ये लेंस है। ये यहाँ से समझ लें कि ये यहाँ इन्वायरमेंट से जो है ना, थोड़ा पता नहीं रुक रुक के चल रहा है, पता नहीं समझ में नहीं आ रहा है क्यों, मगर खैर ये आपके इन्वायरमेंट से जो है ना लाइट को कैप्चर करता है और सेंसर के पास भेज देता है, फिर सेंसर ही आपका इमेज बना रहा होता है, ठीक है जी। तो यहीं तक आज हम अपना लेक्चर को रखते हैं। हम लोग फिर आगे अब डिटेल में देखेंगे कि इमेज सेंसर क्या करता है, फिर हम लोग दूसरे लेक्चर में देखेंगे लेंस क्या करता है, फिर हम लोग देखेंगे सर्किटरी क्या करती है, फिर उसके बाद अभी हम लोग ने ये चीज़ नहीं देखनी, अभी जितना कराया ना बस आपने सिर्फ ये चीज़ देखनी है कि CCTV लगाने का मकसद क्या था, ओपन सर्किट क्या होता है, क्लोज सर्किट क्या होता है, ठीक है जी।
केबल का आज मैंने सोचा था कि मैं कुछ दूँ, मगर रहने दें, कोई इशू नहीं है, तो ठीक है जी। मैं आपको अगले ही लेक्चर में करूँगा, जिस वक्त केबल का टॉपिक आएगा ना मैं उस वक्त आपको समझाऊंगा, तो फिर आप लोगों को बहुत आसानी के साथ समझ में भी आ जाएगा और आप याद भी रख सकेंगे, ठीक है जी। तो CCTV कैमरा बेसिक्स हमने देख ली कि उसके कैमरा के स्पेसिफिकेशन के पार्ट्स कौन-कौन से होते हैं वो भी देख लिया हमने कि क्या-क्या चीज़ें होती हैं कैमरा बेसिक्स में आती हैं जिसके हम सही स्पेसिफिकेशन सिलेक्शन में हमें मदद देती हैं। उसके अलावा हमने बजटिंग और डिज़ाइनिंग भी देख ली, ठीक है जी। तो इसी के साथ आज हम अपना लेक्चर ख़त्म करते हैं। इंशाल्लाह आप लोग इसको सुनिएगा और कोशिश ये कीजिएगा कि आप लोग कंपेटेबल रहें जी। पहला लेक्चर हो तो फिर दूसरे जब लेक्चर पर पहुँचे तो पहला वाला याद रहे, ऐसा नहीं कि जी पहला वाला भूल गए, ठीक है जी। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।